नमस्कार, स्वागत है आपका AIPPA में। AIPPA यानी कि all India progressive politics association. जैसा कि आप सभी लोगों को मालूम है कि AIPPA एक ऐसा मंच है जो प्रगतिशील राजनीति की बात करता है और जनसरोकार के मुद्दों पर चर्चा करने की कोशिश करता है। उसी को लेकर इस वक्त हम मौजूद हैं सिविल लाइंस में, जो कि प्रयागराज में स्थित है, और इसी को लेकर हम आने वाले विधानसभा चुनाव को लेकर कुछ लोगों से बात करेंगे कि उनसे जानेंगे कि आने वाले विधानसभा चुनाव में ऐसे कौन से मुद्दे होंगे जिनको लेकर वो इस बार सरकार को वोट करेंगे। जैसे कि आप देख सकते हैं कि हमारे साथ कुछ युवा लोग मौजूद हैं जो कि इस मुद्दे के ऊपर हमें काफ़ी अच्छे से जानकारी देंगे, जानने की कोशिश करते हैं। सर, आपका नाम?
ज़ेबू रिज़वी।
सर, आप बताएं कि आपको क्या लग रहा है कि जो अब चुनाव नज़दीक आ रहे हैं, विधानसभा चुनाव, उसको लेकर आपको क्या लग रहा है कि कौन से ऐसे महत्वपूर्ण मुद्दे होंगे या समस्याएं होंगी जिनको लेकर इस बार आप सरकार में वोट करेंगे?
बेरोज़गारी सब जी सबसे बड़ी सबसे बड़ी।
अच्छा सर, बेरोज़गारी, जैसे आपने बेरोज़गारी, तो सर मैं आपसे जानना चाहता हूँ कि बेरोज़गारी एक इंटरनेशनल मुद्दा बन चुका है, तो उसको लेकर सरकार को ऐसा क्या समाधान करना चाहिए कि ये जो समस्या है युवाओं की वो समाप्त की जा सके?
अब वो समाधान वो समस्या है ही है तो उसको अपने उसको सोचना चाहिए।
अच्छा, uttar pradesh में आप योगी जी की सरकार से खुश हैं?
बेरोज़गारी है तो कहाँ से खुश रहेंगे।
अच्छा सर, आप बताएं।
क्या? मेरा नाम जैसा है।
सर, आपको क्या लग रहा है कि चुनाव के अंदर जो मुद्दे हैं वो कौन से मुद्दे होने चाहिए जो विकास की राजनीति करें, ना कि किसी हिंदू, मुस्लिम या जाति या समुदाय के नाम पे?
आज की राजनीति तब होगी जब छोटे लोगों को उठाया जाएगा और उनको हर जगह हिस्सा दिया जाएगा और मौका दिया जाएगा। जैसे किसान है और बेरोज़गारी है।
सर, किसान का मुद्दा, जैसे कि आपने बताया किसानों का मुद्दा है, तो अभी जैसा कि दिल्ली में किसान आंदोलन होता है, आपको मालूम ही होगा, तो उसको लेकर सरकार ने उनका जो कृषि कानून बिल था वो वापस कर दिया, तो क्या वापस करने से किसानों की जो समस्याएं थी उनका हल हुआ, आपको ऐसा लगता है?
नहीं, हमको तो नहीं लगता। कहाँ हल हो पाएगा, बेचारे सब अनाज नहीं बे, बेच पा रहे, सब ख़राब हो जा रहा है, बारिश हो जा रही है और फर्टिलाइज़र इतना महंगा महंगा है। तो ये तो हर सरकार में रहता है, लेकिन जो सरकार ठीक कर सके वो अच्छी है।
अच्छा, तो आप ये भी बताएं कि आपको क्या लग रहा है कि ऐसी कौन सी सरकार हो सकती है जो इन मुद्दों पे बात करे और उनकी सम, जो समस्या है उनका समाधान भी करे?
युवा की हो सकती है, ना कोई पार्टी, सिर्फ सरकार युवा की होगी।
आपको लग रहा है कि युवा अगर राजनीति में आते हैं तो वही इन समस्याओं को हल कर सकते हैं?
वही समस्या को हल कर सकते हैं युवा।
तो एक नारा तो जैसे कि है, तमाम लोगों ने जाना, आइए कुछ और लोगों से जानते हैं कि ऐसा कौन सा मुद्दा होगा जिस पर हम बात करेंगे लोगों से। चुनाव है और अब uttar pradesh के अंदर हमने तमाम ऐसे क्षेत्रों में जाकर लोगों से जानकारी प्राप्त करी जो ऐसे मुद्दे थे जो जनता के हित में काम होने चाहिए। सरकार तो आप देखते ही होंगे, सत्ता में कई सरकार आती हैं, पर जो सबसे महत्वपूर्ण काम है जो जनता के हित में कार्य करे, तो ऐसे कौन सी समस्याएं हैं जिन्हें लेकर आपको लग रहा है कि आने वाले विधानसभा चुनाव में वो अहम मुद्दा बन सकता है?
देखिए, अहम मुद्दा के रूप में सबसे बड़ा मुद्दा तो बेरोजगारी का इस वक्त है।
मैंने जैसे कि देखा कि आपने बताया कि एक बेरोज़गारी मुद्दा है और जैसे कि भाई साहब ने ही बताया, तो मैं आपसे यही जानना चाहता हूँ कि जैसे अभी भाई साहब ने बताया कि युवाओं की सरकार होनी चाहिए, तो अखिलेश यादव ने कहा है, क्या वो युवाओं को मौका देंगे?
देखिए सर, पार्टी जितनी भी हैं, चाहे वो समाजवादी पार्टी हो, चाहे बीजेपी हो, चाहे बसपा हो या कांग्रेस हो, सभी ये चीज़ जताने में लगी हुई हैं कि हम अपने युवा लोगों को, अपने बेदागी लोगों को ही पार्टी में उतार रहे हैं। लेकिन अगर आप उसको ध्यान से देखें तो किसी भी पार्टी में ऐसा नहीं है। अभी अपने आप को ये है कि कम बुरे चुनने हैं, बुरे सब हैं यहाँ पर।
अच्छा चलो सर, मैं आपसे एक सवाल और लूँगा। जैसे कि आपको पता है कि आप सभी युवा लोग हो, जो राजनीति अभी हमारे भारत में चल रही है वो कहीं ना कहीं हिंदू मुस्लिम के नाम पर, जाति के नाम पर चाहिए, लेकिन जो अगर हमें देश का प्रगति करनी है तो कहीं ना कहीं शिक्षा व्यवस्था, बेरोजगारी, इन मुद्दों पर बात होनी बहुत ज़रूरी है। तो जब तक हमारा जो युवा है वो इन चीज़ों को लेकर जागरूक नहीं होगा तो आपको लगता है कि जो प्रगतिशील राजनीति है वो हो पाएगी?
देखिए सर, अगर आप शिक्षा की बात कर रहे हैं तो शिक्षा के क्षेत्र में लोग विकास कर रहे हैं, लोग बात भी कर रहे हैं और हम आप भी बात ही कर रहे हैं कि कैसे इस पर और अच्छे से विस्तार हो, ठीक है। तो बस गवर्नमेंट को अच्छा प्रयास करना चाहिए, उम्मीद तो यही है कि अच्छी प्रयास करेंगे लोग। बाकी अभी तो कुछ कहा नहीं जा सकता, अभी तो चुनावी रैलियाँ चल रही हैं, लोग बता रहे हैं। फिलहाल अभी ऐसा कुछ कोई दिखा नहीं कि जिसमें रुचि आए कि हाँ कुछ अच्छा करने वाले हैं।
अच्छा, आप इस बार आने वाले चुनाव में ऐसी कौन सी सरकार आपको लग रही है जिन्हें आप वोट देंगे?
अभी ऐसा कुछ कह नहीं सकता।
सरकार ने आपसे जो सरकार तो हमेशा बोलती है कि हर युवा का वोट का अधिकार है, तो आपका वोट ही नहीं बना।
बन रहा है प्रोसेस में अब जान
प्रोसेस में है। अच्छा सर, सर आप एक बात और बताएं, आपने जैसा कि बताया कि युवाओं को राजनीति में आने का मौका मिलना चाहिए, अगर सपोज करो कि आप राजनीति में आते हो तो आप ऐसे कौन से मुद्दे हैं जो देश के लिए और देश के युवाओं के लिए काम करना पसंद करेंगे?
अरे हम क्या एक क्षेत्र के विधायक हो जाएंगे और क्या और क्या कर सकते हैं? हम एक विधायक कहाँ से विकास करेगा?
हाँ, नहीं कर पाएंगे।
जुट के एक साथ रहना तभी विकास होगा।
सर आपने अभी जो मुद्दे बताए, मैं आपसे जानूंगा कि ऐसे यहाँ के इस क्षेत्र के ऐसे कौन से लोकल मुद्दे हैं जिन पर काम होना ज़रूरी है। ये तो चलो जो आपने बताया तो इंटर-, इंटरनेशनल लेवल के मुद्दे हो गए, लोकल मुद्दे थोड़े से बताएं।
अरे बहुत दुकानें तोड़ी जा रही हैं, सबको इधर उधर हटाया जा रहा है, घर तोड़े जा रहे हैं, घर से बेघर करा जा रहा है। तो ये नया एक थोड़ा शुरू हो गया है कि थोड़ा दिक्कत है। बिजली और बिजली के बिल ऐसे ऐसे लंबे लंबे आ रहे हैं, आदमी बेहोश हो जा रहा है लेट के, क्या करेगा, कहाँ से पैसा देगा? किसान कर रहा है किसानी, उसका खेत फसल नहीं हो रहा तो पैसा कहाँ से देगा बिजली का?
सर जैसा कि अभी तमाम आपके सहयोगी ने बताया कि कहीं ना कहीं समस्याएं हैं, तो आपको क्या लग रहा है कि जो आने वाला विधानसभा चुनाव है क्या वो एक बार फिर से मतलब राजनीति जो होती है हिंदू मुस्लिम की, या फिर इसमें एक बार फिर से विकास का मॉडल जो डेवलप करना है वो हो पाएगा?
देखिए, अभी तक जो भी चल रहा था यहाँ पे, ठीक है, जितनी भी राजनीति चली है पूरी हिंदू और मुस्लिम पे चली है, ठीक। राम मंदिर पे राजनीति चली है, हिंदू मुस्लिम पे चली है, ठीक, मॉब लिंचिंग पे चली है। <clears throat> जो मेन मुद्दे हैं वो मुद्दों को कहीं उठाया ही नहीं जा रहा, ठीक। युवाओं के जितने मुद्दे हैं उन्हें दबाया जा रहा है, ठीक। वैकेंसी लाई जा रही लेकिन वैकेंसी क्लियर नहीं हो रही। वैकेंसी बहुत सी आ रही है, लाइन से वैकेंसी आ रही है। अभी एनटीपीसी का एग्ज़ाम रिजल्ट आया, ठीक, एक ही बंदे को दस सीटें दी गई उसमें, मैं एक बंदा हूँ, ठीक, मैं, मुझे ही दस सीटें दे दी गई। पहले दस सीट के लिए एक बंदा आता था, अब एक बंदे को दस दस सीटें दी जा रही। पूरा का पूरा स्कैम हुआ, ठीक। अभी जैसा कि भाई ने बताया, उसके लिए प्रदर्शन हुआ, ट्रेन रोकी गई, ठीक। उसमें जो बंदा नहीं प्रदर्शन कर रहा था, आप उसको भी ज़बरदस्ती मारे हो, ठीक। लॉज में घुस घुस के आपने ज़बरदस्ती मारा, ये कहाँ का नियम है, कहाँ का कानून है, ठीक। मौलिक अधिकार मेरा ख़त्म हो चुका है, ठीक। आपने मौलिक अधिकार को ख़त्म कर दिया। मैं कोई चीज़, किसी चीज़ की आवाज़ उठाता हूँ, मेरी आवाज़ दबा दी जाती है, ठीक। तो कोई भी अधिकार बचा ही नहीं इंसान के पास कि वो अपने अधिकार को उठा सके। आप अपने अधिकार को उठाना चाहेंगे तो आपको ऊपर से दबा दिया जाएगा। खासकर अब तो नाम का अधिकार भी छीना जा रहा है, ठीक है ना। अभी आपने हाल ही फ़िलहाल देखा होगा, अकबर इलाहाबादी को अकबर प्रयागराजी बना दिया गया। भाई इंसान अपना नाम भी ना यूज़ करे।
का नाम
अभी मैं हूँ, मैं गौरव इलाहाबादी अगर लिखना चाहूँगा, ठीक, तो आपको कौन सा अधिकार है कि आप मेरे नाम के आगे से इलाहाबादी हटा देंगे? ये मेरा अधिकार है ना, मुझे अधिकार दिया गया है ना। या तो आप संविधान ना लाइए, संविधान को आप चीड़ के फेंक दीजिए, किनारे रख दीजिए संविधान। भाई जब मुझे संविधान में सारे अधिकार दिए गए हैं तो मैं जो भी चाहूँगा संविधान के अधिकार के नियमों के साथ जो है अपने आप को आगे लेकर चल सकता हूँ ना।
जी सर सर आपने जैसे कि तमाम समस्याएँ बताई, आपसे मैं जानना चाहूँगा कि जो भी आपने मुद्दे उठाए वो सबसे इम्पोर्टेंट मुद्दे हैं, लेकिन जो राजनीति हमारे देश में हो रही है, कहीं ना कहीं आप देख ही रहे हैं कि जैसा आपने बताया हिंदू मुस्लिम जातिवाद में बटी हुई है, लेकिन जो सबसे बड़ा सवाल है हमारे भारत देश के अंदर जो विकास होगा, जो विकास का मॉडल होना चाहिए, आपको लगता है कि राजनीति जो करते हैं हिंदू मुस्लिम की उस मॉडल से हमारे देश का विकास हो सकता है?
देखिए, हिंदू मुस्लिम की राजनीति से तो देश का विकास नहीं हो सकता, ठीक। मैं चाहता हूँ कोई भी पार्टी अगर आ रही राजनीति में, ठीक, मुझे किसी पार्टी से कोई लेना देना नहीं है, ठीक। कोई भी पार्टी अगर आ रही है तो आप पहली बात तो जो है हिंदू मुस्लिम को राजनीति को किनारे करके देश के विकास की राजनीति को लाइए, ठीक। अगर आप जो है इंडिया लेवल पे अगर आप बीजेपी हैं, ठीक, यूपी में मान लीजिए सपा आ रही है या बसपा आ रही, कांग्रेस आ रही, ठीक, अदर पार्टी आ रही, तो आप वहाँ से उसको सपोर्ट करिए, ठीक। उनको जो बजट चाहिए वो आप बजट दीजिए, ठीक। आप उन्हें सपोर्ट करेंगे तो वो भी अपनी राजनीति से जो है देश का विकास या अपने क्षेत्र का विकास कर सकेंगे, ठीक। एक क्षेत्र प्रॉपर जो होगा उसका विकास हो सकेगा।
सर जैसा कि अभी आपने बताया प्रदेश के अंदर जो अभी मौजूदा सरकार है उन्होंने शिक्षा को लेकर, महंगाई को लेकर, आपको लग रहा है कि इस क्षेत्र के अंदर तमाम जो महत्वपूर्ण मुद्दे होते हैं, जैसे कुछ समस्याएं ऐसी होती हैं जो जनता को चाहिए ही होती है, जैसे शिक्षा हो गई और सुविधाएं हो गई और बिजली हो गई, जो कि आपने बताया, तो वो जो चीज़ें हैं वो सरकार को, सरकार जनता को पूर्ण रूप से देने में सक्षम है?
बिल्कुल, अभी तक सरकार जो है जनता को ये चीज़ें देने में सक्षम नहीं है। जैसा कि अभी तक बिजली का बिल में जो है साफ साफ लिखा हुआ कि किसानों को सब्सिडी दी जाएगी बिजली के बिल में, ठीक। कोई भी ऐसी सब्सिडी नहीं है जो किसानों को बिजली के बिल में दी जाए, ठीक। किसानों का जो है, किसान के ट्यूबवेल पे जो है बाकायदा मीटर टांग दिया गया है, फाड़ के बिल आता है, ठीक, जिसको किसान जो है भर ही नहीं सकता, उसके उतने किसान खेती नहीं हो रही, पैदावार ही नहीं हो रही है कि वो अपना जो है राशन को बेच सके। आप अभी भी देख रहे होंगे तमाम न्यूज़ पे आता रहता है, फला मंडी में ले गए अनाज अनाज बिका नहीं उचित रेट पे, उसे वहीं पे जला दिए। ठीक भाई, जब वो इतनी मेहनत करके ले जा रहा है तो आप उसको उतना रेट तो दीजिए कि उसका पैसा वापस आ सके। ठीक, अब स्कूल की बात है, आप दिल्ली में केजरीवाल का स्कूल देख लीजिए, आप इलाहाबाद के किसी भी गवर्नमेंट स्कूल में चले जाइए,
यानी कि आपको आम आदमी पार्टी का मॉडल वो पसंद आ रहा है?
बिल्कुल पसंद आ रहा है। आम आदमी का मॉडल बहुत ही अच्छा है। ठीक, आम आदमी का मॉडल जैसा दिल्ली में है वैसा अगर यहाँ पे भी कोई सरकार आके करती है तो काफ़ी अच्छा प्रदेश होगा।
कहीं ना कहीं आम आदमी पार्टी का जो मॉडल है, हमने देखा है दिल्ली में कि शिक्षा को लेकर और कहीं ना कहीं बेरोज़गारी को लेकर भी उन्होंने मुहिम छेड़ी हुई है। तो क्या प्रदेश सरकार ने ऐसी कोई भी जो सुविधा है वो युवाओं को देने की कोशिश नहीं करी?
अभी तक तो ऐसी कोई सुविधा यहाँ पे देने की कोशिश नहीं की। ठीक है, आम आदमी पार्टी में आप कितने जितने भी नेता हैं उनको देख लीजिए, ए टू जेड सब लिटरेट हैं, हाई लेवल की लिटरेसी है उनके नेताओं के अंदर। यहाँ आप कोई भी पार्टी के नेताओं को देख लीजिए, सब दबंग। ठीक, कोई आठवीं पास है, कोई नौवीं पास है, कोई दसवीं पास है, कोई तो पाँच छः ही पास होगा, दसवीं का सर्टिफिकेट बनवा लिया है, लेकिन अंदर से दबंग हैं, ऊपर से वो आपको एकदम कोरा कागज़ दिखेंगे। ठीक है, जब तक लिटरेट आदमी को यहाँ का नेता नहीं बनाया जाएगा, जिसके अंदर लिटरेसी नहीं होगी विकास हो ही नहीं सकता। विकास ही लिटरेसी के साथ होगी। ठीक है ना, लिटरेट आदमी है, ठीक, वो देख रहा है कि कैसे चीज़ें आगे बढ़ेंगी तभी विकास हो सकता है। जाहिल आदमी को बनाया जाएगा तो बिल्कुल।
जैसा कि सर ने हमें सारी बातें बताई, तो कहीं ना कहीं प्रदेश के अंदर जो मेन समस्याएं थी शिक्षा व्यवस्था को लेकर और बिजली की समस्या, जो कि तमाम युवाओं ने बताई कि देश का अगर हमें विकास करना है तो कहीं ना कहीं ऐसे मुद्दे जो जनता के हित में हो उनको उठाना बहुत ही ज़रूरी है। और कुछ लोगों ने यह भी बताया कि जो सबसे महत्वपूर्ण बातें हैं, जैसे कि तमाम लोगों ने कहा है कि आने वाले चुनाव में लोगों का कहना है कि वो जो मुद्दे हैं उन पर बात करना चाहते हैं, परंतु सरकार क्या करती है, तमाम ऐसे मुद्दों को उठाती है जो युवाओं के हित में नहीं होते। तो ऐसी जो बातें हैं उनको कहीं ना कहीं सरकार को उनको छेड़ना चाहिए और जो विकास की राजनीति है इन्हीं मुद्दों पर करनी चाहिए जो युवा चाहता है। तो आप सभी लोगों से हम दरख्वास्त करेंगे कि हमारी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें और हमारे चैनल AIPPA, जी हाँ AIPPA एक ऐसा मंच है जो आपको प्रगतिशील राजनीति करने के लिए एक मंच प्रदान करता है, ताकि जो समस्या है उन पर चर्चा हो सके और बात हो सके। तो आप सभी लोगों से दरख्वास्त है हमारी वीडियो को शेयर करें। धन्यवाद।